नमस्कार दोस्तो जैस्री राम जैस्री बागे शुर्दाम सरकार जैहुश्री बालाजी महराज की जैहुश्री सन्याशी बाबा की तो दोस्तो स्वागत आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर एक और नई वीडियो के साथ और आज की वीडियो में हम बात करें चमगादड के बारे में जियां दोस्तों अगर रात के समझ चमगादड आपके घर आते है तो इसके क्या संकेत होते है साथ ही आपकी निजी जिन्दगी पर इसके क्या असर पड़ते हैं तो दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि अपने सनातन दरह में जितने भी जीव जन्तु है या पसुपक्षी है, सभी किसी ना किसी देवता के वाहन है या उनसे संबंधित होते हैं, तो हमारे हिंदू दरह में हर जीव जन्तु हर पसुपक्षी आदिका सम्मान किया जाता है, और आपके घर आते तो आपके लिए क्या इसुब होता है जैसा कि चीट या बिली गर आता है तो इसके होते है अलग-अलग संकेत सभी के होते है अलग-अलग काणी सभी कि होती है दोस्तों आज खर पर आपके मंदिरी दिखाई देता है तो आपके लिए अच्छा संकेत होता है यह आपको धन प्राप्ति का संकेत देता है साथ ही माता लक्षमी किरपा भी आपके उपर होने वाली होती है आपके जितने भी पुराने काम होते है रुके हुए काम होते या पैसो से सम्बंदित कोई भी कारी आपका सफल होने वाला होता है कि हम आपको पता देंगे अगर कान खुजुर आपको गरकी रसोई में मिलता तो ये वी आपके लिए उचित फल देने वाला होता है क्योंकि इसमा, अंण पूर्णा की कमी, कभी नहीं होती, साधी, अंधन की कमी भी कभी नहीं होती है और कान खुजूर अगर आपको गर की रसोई में मिलता है, तो आपके लिए बहुती उत्तम फल देने वाला होता है और अब बात करते हैं अगर कान खुजूर आपको गर की देहलीज पर मिलता है तो यह आपके लिए बहुती अच्छा फल देने वाला होता है अच्छा संकेत होता है क्योंकि इसके दवार आपको पता चलता है कि आपके घर में किसे नए मेमान की आने की उमीद है तो आगे हम आपको बता देगी अगर कान खुजूर आपको गर के बात्रूम में या गर के जहां पर आप कच्रा रखते हो या जहां पर डस्ट भीन होता है वहां पर आपको दिखाई दे तो यह आपके लिए बहुती खतरनाक होता है क्योंकि इन जगह उपर नगारतमा का शक्ति का वा दोस्तों अगर कन खुजूर आपको आपके लिविंग रूम में दिखाई देता है जहां पर आप सोते हैं तो यह भी आपके लिए हानी का सूचक होता है इस जगह पर कन खुजूरा दिखना हानी का सूचक माना जाता है तो दोस्तों यह थे कन खुजूरे के संकेत अगर कन होता है तो आपको बता दे कि चीट्या comparison और आपको घर की धेलीज पर दिखाई देती है तो यह आपके लिए बहुती एसुब माना जाता है क्योंकि गर की भीद्ध करोशी देना थिक्ता है इसके और आप अंदर बाहर नहीं जा सकती है जिससे आपके आने जाने का रास्ता बंद होता है और आपके उपर कोई बैंकर विप्दा का भी आगमन हो सकता है और दोस्तों आगे आपको पता दे कि अगर चीटिया आपको आपकी गर की रसोई में दिखाई देती है या किसी खाने की व सोई में डखके रखे और आगे आपको बता दे कि अगर चीटिया आपके गर के मंदिर में दिखाई देती है तो यह आपके लिए सुब संकेत माना जाता है क्योंकि चीटियों को मातालक्षमी का सवरूब माना जाता है अगर चीटिया आपके गर के मंदिर में दिखाई से तो तुरुण प्रनाम करें क्योंकि मातालक्ष मिस्वयम्जा है मातालक्ष परोप चीटिया करें क्यों मातालक्षमी कि इंहना च्वरूपमाना जाता है तो चली दोष्ट और आपको कर Hmmm बात्रूम में नजर आती है या बहुत सारी चीट यह गठी आपके घर के बात्रूम में निकल आती है तो यह आपके लिए बहुत ही घातक सी दोने वाला होता है क्योंकि नकारतमक शक्ति का वास आपके घर में हो चुका है क्योंकि आपको तो पताए हुआ कि घर में बात्रू पर आता है तो आपके लिए क्या संखेत होता साथि आपके जीवन पर इसका क्या पर्भाबब पड़ता है तो आपको बता dinner ऐगर आपके घर आता है और बार-बार आता है साथि अंदर आखर घर के मंदिर में 11 सब्याइब च Cisco घर में बैठ्ट जाता है तो यह आपके लिए बहुती सुप संकेत होता है दोस्तों आपको बता दे कि इस Sud Brady ब прогते Αधरों में आगर भीकोट तो आपको नकारात मंख सक्तियों का वास होता है तो अपने बाफ्रूम और डेस्ट बेन की जगह जगह को साप रखे तो यह आपके लिए सूब्हे संखेत होता है लेकिन आपको द्यान रखना की तियादा ना हो प्योंकि जब इनकी संक्या बढ़ जाती है तो यह आपको काट भी सकते हैं साथ ही आपके परिवार के किसी भी सदेशों को छोट पहुचा सकते हैं साथ ही अगर गर में कोई बच्चा है तो यह उनको भी काट सकते हैं और उनको नुक्सान पहुचा सकते हैं तो चलिए दोस् साथ ये किसी हानी का भी सूचक होता है आपको आगा करता है कि आपके घर पर कोई बड़ी परेशानी आने वाली है साथ ही अगर कोई बच्चा इनको देख लेता तो डर भी जाता है तो इनकान हमेशा से ही वास हमेशा खतरनाक और नकारतमक के सक्ति के रूप में ही रहा है त तो छल्य दोस्तो वागे बताते हैं आपको कि टीडे का गराना कैसा संकेत लाता आपके जीवन पर जीवन दोस्तो वैचे तो ये बहुत सारे जुन में आते हैं तो ये आपके लिए बहुती बुरा होता है लेकिन कभी कबार जब बारिज के मोसम में कोई एक या दो टीड़े आपके घरा जाते है तो उनकी क्या संकेत होता है साथ ही आपके जीवन पुरूं का क्या अशर पड़ता है तो आपको बता दे कि ये जदा हानिकारक पहुचाने वाला जीव नहीं होता है ये आपके घराता है तो आपके लिए इसुभी संकेत लेकर आता है साथ ही अगर आपके बात माने तो लोकों लैग में जिमें इसको राम की सीडी भी बोला जाता है तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जब बीटीडे आए उसको मारे ना उसको दाएवाए करके भगा दे क्योंकि यह है कि अच्छा संकेत लेकर आपके घर आता है और आपके जिवन पर अच्छा असर डालता है लेकिन साथ ही अगर यह आपके रशौई में चला जाता है धो यह आपके लिए हानीका रख भी बन जाता है क्योंकि यहापके खाने के बोजन को दूशित कर सकता है साथ ही उसमें खितान वादी थोड़ सकता है तो आपको ध्यान रखना है कि इसको कभी भी घर की रसोई में देखते हैं तो इसको तुरंद बगा दे या उसको दाए माई कहीं फैक दे आपको ध्यान रखना है कि उसको मारे ना क्योंकि मारने से किसी भी जीव अत्ता का आपको पाप लग सकता है तो इस जीज़ का आपको ध्यान रखना है तो दोस्तो आज की वीडियो में हमने आपको बताया जितने भी जीव जनतु है अगर आपके घर पर आते है या आपके घर पर वास करते है तो इनके क्या संकेद होते है साथ या आपके नीजी जी उन पर इनके क्या परवाव पड़ते है तो दोस्तों आज की वीडियों बस इतना ही वीडियों आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए